ओके सो हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके चैनल पे। सो, चलो, जैसे मैंने हम हमने डिस्कस किया था कि वीकली एनालिसिस का हम लोग वीडियो बनाएंगे, तो आज देखते हैं हम लोग बैंक निफ्टी निफ्टी को वीकली एनालिसिस करेंगे, उसके बाद हम लोग daily analysis भी करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं। जहाँ जैसे कि मैंने अभी बैंक निफ्टी का वीकली चार्ट ओपन किया है, यहाँ पे अभी हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमें दिख रहा है कि मार्केट यहाँ से 44,000 से रिजेक्शन लेने के बाद नीचे आ गया। यहाँ पे इसने एक चैनल बनाया था, एक बेरिश फ्लैग टाइप, ये फ्लैग बनाया और इसको ब्रेकआउट करके मार्केट नीचे चला गया, ठीक है। नीचे जाने के बाद सेलर्स ने यहाँ पे जैसे ही ब्रेकआउट फेलियर दिख गया, सेलर्स ने बहुत ज़्यादा ट्राई किया था मार्केट को पुश करने के लिए और 40,000 के नीचे क्लोजिंग करने की भी ट्राई की, बट वीकली टाइम फ्रेम में हमें क्या दिख रहा है, मार्केट ने यहाँ पे एक बेस बनाया। ओके, मार्केट ने इस जोन के नीचे बेस बनाया, क्योंकि अगर ये जोन जोन टूटता है, सबको मालूम था अगर बैंक निफ्टी ने ये जोन टूट, टूटा होता तो मार्केट 38,000 के नीचे चला आता, है ना। सो, हमें वन साइड 2000 रैली पॉइंट्स की रैली मिल जाती, बट मार्केट ने कहीं ना कहीं यहाँ पे अपने आप को होल्ड किया। होल्ड करने के बाद आपको क्लियर कट दिख रहा होगा कि वीकली टाइम फ्रेम में हमें यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा है, है ना। हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है, डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा है। सो डब्ल्यू पैटर्न में हमें नेकलाइन टाइप क्या होगा, जहाँ से हो सकता है कि मार्केट एक बार रिजेक्शन ले ले, रिजेक्शन ले ले, ये जो लेवल है वो है 42,000। तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि वीकली टाइम फ्रेम में अगर मार्केट ने यहाँ से ब्रेकआउट भी कर दिया तो हम लोग एक रिजेक्शन टाइप या फिर इस तरह की कैंडल वीकली यहाँ पे देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके बाद अगर बायर्स इसको लेके आ गए 42,000 के ऊपर अगर वीकली टाइम फ्रेम में यहाँ पे क्लोजिंग दे दी तो फिर हम लोग आने वाले टाइम में 43,000 वगैरह भी लेवल देख सकते हैं। बट अगर अगेन यहाँ से 42,000 से मार्केट ने रिजेक्शन ले लिया तो फिर ये मार्केट एक चैनल में चला जाएगा इस तरह, ठीक है। सो इसीलिए 42,000 लेवल वीकली बेसिस पे बहुत ज़्यादा मैटर करेगी बैंक निफ्टी के लिए, क्योंकि अगर इसको यहाँ से डब्ल्यू पैटर्न बना के निकलना पड़ेगा तो इसे 42,000 के ऊपर क्लोजिंग करना पड़ेगा वीकली, और then फिर हम लोग देखेंगे कि आने वाले टाइम में अगर इसने ऊपर की तरफ रैली दे दी तो। अदरवाइज अगर इसने यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर या फिर रिजेक्शन ले लिया तो फिर इस चैनल में ये घूमता रहेगा। Okay, so weekly time frame में लिए आने वाले टाइम में हो सकता है कि बैंक निफ्टी यहाँ से एक छोटा सा रिजेक्शन लेके रुक जाए या फिर इसके ऊपर ब्रेकआउट कर दे। तो जो जो पोजिशनल जाने वाले हैं तो मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि देखो मार्केट 42,000 के ऊपर क्लोजिंग करता है कि नहीं। ओके, तो अगर इसने ऊपर क्लोजिंग कर दिया तो जितना यहां से पॉइंट्स आप कैलकुलेट करोगे यहाँ से यहाँ तक ये कितने हैं, 2300। आने वाले टाइम में मार्केट उतना ही ऊपर की तरफ रैली कर सकता है यहाँ तक, मतलब आप 43,000 प्लस तो आराम से पकड़ सकते हो। सो वीकली टाइम फ्रेम में ये बहुत ज़्यादा मैटर करेगा, क्योंकि अगर बुल्स को इसको ऊपर लेके आना है तो एनी how इसके ऊपर क्लोजिंग करके निकलना पड़ेगा, नहीं तो फिर ये इस चैनल में फंस जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग आते हैं वन डे टाइम फ्रेम में। वन डे टाइम फ्रेम में आ गए, सेम टू सेम ये देखो आपको यही जोन दिख रहा है वन डे टाइम फ्रेम का। अगेन मैं इसको यहाँ से क्लियर कर देता हूँ। वन डे टाइम फ्रेम में हमें क्या दिख रहा है, सेम टू सेम ये एक डब्ल्यू पैटर्न। सेकंड थिंग, सबसे मेन बैंक निफ्टी में एक ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आएगी इस तरह, ये देखो ये ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आएगी, एग्जैक्ट अपने 42,000 के लेवल भी है, परफेक्ट। तो ये जो दो चीजें हैं, रिजेक्शन अगर मार्केट बैंक निफ्टी को लेना है, बट आने वाले टाइम में 41,250 के ऊपर चांसेस बहुत ज़्यादा है कि यहाँ से तो आज ही जाए आराम से, ये यहाँ से कहीं तो भी रिजेक्शन लेने के लिए या फिर ब्रेकआउट करने के लिए मार्केट इस ट्रेंड लाइन को तो आराम से टच करेगा। तो अगर आपके पास पोजीशन है तो आप इसे, अ, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को, अ, ट्रेल करते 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 करके लेके जा सकते हो। ओके, तो ये है ट्रेंड लाइन। अ, हो सकता है कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन से आराम से, अ, इसके टच करने के लिए तो आएगा ही। उसके बाद ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा, 42,000 के ऊपर ब्रेक करेगा, देन हम लोग 42,900, अ, 43,000 ये लेवल्स भी नेक्स्ट वीक में देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग आते हैं 15 मिनट्स टाइम फ्रेम में। अगर हम लोग 15 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं तो हमें क्या दिख रहा है, देखो सबसे पहले मार्केट रैली कब करता है, मार्केट रैली करता है। मार्केट को जैसे मैं बोलता हूँ, मार्केट को कभी स्टॉप लॉस पता नहीं है। स्टॉप लॉस आपके ब्रोकर में एज अ सेफ्टी आप लगा देते हो, जहां पे आप अपनी पोजीशंस को एग्जिट कर देते हो। मार्केट को पता चलता है बाय और सेल। तो यहाँ पे जो ओवरनाइट जिस तरह मार्केट यहाँ पे नीचे फॉल हुआ था लास्ट 15 मिनट में, सब लोग यहाँ पे पी साइड में, मतलब या ऑप्शन सेलर जो है वो कॉल राइट करके बैठे थे और अचानक से मार्केट गैप अप ओपन होके निकल गया। और जो सबसे बड़ा जो ट्रिगर हुआ है ना, ये हुआ है 40,800। ये जो जोन था ना, एक्चुअल में मार्केट में यहाँ पे पोजीशन ट्रिगर हो गई। उसके बाद इसने ये जो स्टॉप लॉस होता है ना, स्टॉप लॉस हंटिंग, ये ओके मार्केट ने रैली कर दी। यहाँ पे एक अब एम पैटर्न वगैरह भी बना रहा है, है ना, एम पैटर्न भी एक बन रहा है। तो 15 मिनट में हमें अगर हम लोग देखेंगे तो 15 मिनट्स टाइम फ्रेम में भी एक और एक आपको ट्रेंड लाइन दिख जाएगी। अभी हम लोग वन डे के ट्रेंड लाइन यहाँ से निकाल देते। सेम टू सेम आपको 15 मिनट्स में भी अगर आप देखोगे तो ये देखिए और एक ट्रेंड लाइन यहाँ से आ रही है। तो ये जो ट्रेंड लाइन है, ये जो लेवल्स है, ये लेवल्स कहाँ है, जो जो अगर आप पोजिशनल लेके जा रहे हैं तो इस यहाँ पे आप बस एक बार अलर्ट हो जाना कि मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेता है या फिर इसको ब्रेकआउट करके निकलता है। तो फिर जो जो पोजिशनल इसको लेके आ रहे हैं आप बस स्टॉप लॉस को ट्रेल करते करते लेके जाना। और नई पोजीशंस, नई पोजीशंस अगर मार्केट कल।
चलो हम लोग 15 मिनट्स में देखते थे। अगर मार्केट ने कल forty one thousand four hundred इसके ऊपर क्लोजिंग करना स्टार्ट कर दिया तो फिर 42,000 लेवल के लिए हम लोग trading कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर यहाँ पे जो एम पैटर्न का फॉर्मेशन मार्केट कर रहा है तो forty one thousand one sixty के नीचे अगर मार्केट निकल गया, जैसे कि अभी मंडे को as per S G X Nifty market gap up open हो रहा है, तो गैप अप ओपन होने के बाद as a buyer, as a bull आप क्या सोचोगे? आप इस मार्केट को इतना नीचे चला गया था, गैप अप ओपन होके निकल रहा है, इतनी बड़ी इसने रैली कर दी 900 पॉइंट्स की, प्लस ये और 250-300 पॉइंट्स गैप अप ओपन हो जाएगा। आपको दिख रहा है कि ऊपर 42,000 एक रेजिस्टेंस है, तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि यहाँ पे कहीं तो भी एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी और अगेन मार्केट फिर नीचे एक सपोर्ट बनाने के लिए आएगा और फिर देखते हैं कि यहाँ पे इसने जैसे ब्रेकआउट कर दिया फिर हम लोग एक बाइंग पोजीशन देखेंगे। तो एज पर एच निफ्टी ये गैप अप ओपन हो रहा है, अगर ये फ्लैट ओपन हो गया तो फिर हमें हमारे पास एक लेवल है जो कि है 41,400, या फिर ये नीचे आने के बाद कहीं तो भी 41,160 पे अगर इसने कहीं तो भी 15 मिनट में ग्रीन कैंडल बन दी और इसको अगर इसने हाई को क्रॉस कर दिया तो फिर हम हम लोग अगेन एक बॉटम पे बाइंग का सोचेंगे, ठीक है। तो ये दो लेवल से गैप अप ओपन होके हो सकता है यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी और यहाँ पे मार्केट गैप भरने के लिए आएगा, और फिर अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन गई बॉटम पे अगर हमें एक डब्ल्यू पैटर्न वगैरह मिल गया तो अगेन हम लोग बाइंग देखेंगे। सेलिंग के लिए एग्रेसिव में अभी आपको नहीं करूंगा, सेलिंग हम कम करेंगे। यहाँ पे कहीं पे भी हमें रिजेक्शन मिल गया ना तो हम लोग यहाँ पे एक एग्रेसिव सेलिंग करेंगे, ओके। तो उसके बाद हम लोग आते हैं निफ्टी में। निफ्टी में हमें क्या दिख रहा है? निफ्टी में हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में आ गए। वीकली टाइम फ्रेम में Nifty as compare to bank Nifty एक वीकली में इसने पुल बैक टाइप एक कैंडल बनाई हुई है। निफ्टी में क्लियर कट एक आपको ट्रेंड लाइन दिख रही है वीकली टाइम फ्रेम में, ये देखो। तो जब तक ये इस ट्रेंड लाइन को नहीं निकलेगा तब तक निफ्टी में हम लोग एग्रेसिव बाइंग नहीं देख सकते। और अगर जो जिसके जिसकी पोजीशंस ऑलरेडी ओवरनाइट होल्ड है या फिर कोई पोजिशनल ट्रेड करता है तो इस चैनल को ब्रेक होने दो, तब तक आप इस स्टॉप लॉस को ट्रेल कर दो। अगर ये बुलिश चैनल टाइप इसने ये है, अगर इसको ये जितना चैनल में चल रहा है चल रहा है, इस चैनल को ब्रेक करने के बाद जैसे ये निकलेगा तब हम लोग 18,000 लेवल भी आने वाले टाइम में देख सकते हैं। बट वीकली टाइम फ्रेम में क्लियर कट निफ्टी में एक रिजेक्शन है, चांसेस बहुत ज़्यादा है कि निफ्टी आप एक कैंडल बना के यहाँ पे टच तो करेगा ही। तो जिसके जिसके पास पोजीशंस होल्ड है आप बस स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हो। नई पोजीशंस बिल्ड करने वाले आपको बस इस ट्रेंड लाइन के लिए रुको, जो जो पोजीशन लेके जाते हैं ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद इसे आप एज अ पोजिशनल ट्रेड लेके जा सकते हो। इसके बाद हम लोग आते हैं वन डे टाइम फ्रेम में।
ये देखो यही ट्रेंड लाइन है। So one day time frame में भी आपको अगर इसको डब्ल्यू पैटर्न करना है, जो कुछ भी चीज़ें करनी है, ये रिजेक्शन लेवल निकालना पड़ेगा। तो वन डे टाइम फ्रेम भी सेम है, जिसके जिसके पास पोजीशंस होल्ड है आप इसे कंटिन्यू कर सकते हो। आपका टारगेट जो रहेगा ये ट्रेंड लाइन रहेगा, इस ट्रेंड लाइन में आप अपना एक पार्ट प्रॉफिट टाइप बुक कर सकते हो और स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हो, ठीक है। So one day time frame में भी एक क्लियर कट हमें रिजेक्शन दिख रहा है। अब, अब मैं हम लोग आगे पंद्रह मिनट में, तो इंट्राडे करने वाले हम लोग क्या सोचेंगे कि एज ए इंट्राडे ट्रेडर आपको क्या करना है। Again market as per H D X Nifty, Nifty भी गैप अप ओपन हो सकती है। तो निफ्टी गैप अप ओपन होने के बाद 17,760 ये जो लेवल है निफ्टी के लिए, ये बहुत क्रूशियल लेवल है। 17,760, 17,760 टू 17,800 ये जोन अगर निफ्टी ने निकाल दिया तो फिर हम लोग एग्रेसिव बाइंग करेंगे, नहीं तो चांसेस बहुत ज़्यादा है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि market continuously gap up open होकर निकल रहा है, कल भी अगर इसने गैप अप ओपन होकर निकल गया तो यहाँ से कहीं तो भी ये रिजेक्शन लेवल कर सकता है। तो बाइंग की तरफ में आपको एक प्रॉफिट बुकिंग टाइप अगर आता है, कल यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ गया और अगेन ये इस जोन पे आ गया 600 वगैरह लेवल पे इसने कोई ग्रीन कैंडल बना दी, उसको क्रॉस करके निकल गया, तभी हम लोग बाइंग की तरफ देखेंगे। सेलिंग कब करेंगे? सेलिंग हमें जो ट्रेंड लाइन आ रही थी वो, और यहाँ पे यहाँ पे कहीं तो भी रिजेक्शन मिल गया तो एज अ पुल बैक हम लोग वन डे पे इंट्राडे ट्रेडर जो है हम लोग यहाँ पे एक सेलिंग की तरफ देखेंगे रिजेक्शन लेवल पे, ठीक है। सो ये है bank niftynifty के लिए हम मैंने आपके सामने एक वीकली टाइम फ्रेम में बताया, जिसके जिसके पास पोजीशन चल रहे हैं आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करना, और वो जो ट्रेंड लाइन्स आ रही है उस ट्रेंड लाइन के टाइप हम लोग बियर गैंग जो है वो यहाँ पे एक वन डे टाइम फ्रेम के लिए इसको सेल करने के लिए देखेंगे। बैंक निफ्टी के लिए जो है ना, बैंक निफ्टी के लिए वीकली में मैं अगेन बता देता हूँ, इसको 42,000 लेवल निकालनी पड़ेगी, नहीं तो ये फिर एक चैनल में फंस जाएगा। ये देखो ये इस बॉक्स में ये फिर घुस जाएगा। तो one day time weekly time frame में forty one, forty two thousand level के ऊपर बैंक निफ्टी निकल गई तो फिर इस चैनल के बाहर निकलेगी। ओके, तो अगर आपको इस वीडियो के आ, मतलब अगर इस वीडियो को हमें अच्छा रिस्पॉन्स आया तो फिर मैं वीकली टाइम फ्रेम वीकली भी एनालिसिस वीडियो बनाऊंगा, या फिर अगर आपको वन डे टाइम फ्रेम में भी चाहिए कि वन डे टाइम फ्रेम में भी आपको डेली सॉरी डेली आपको वीकली daily analysis चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, हम लोग daily analysis वीडियो भी बनाएंगे। तो चलो अब मिलते हैं कल लाइव स्ट्रीम में, तब तक आपका ख्याल रखना, ये लेवल्स आप निकाल के रख दो। Have a good day, thank you so much.